नमस्ते और स्वागत है आपका जीवन औशधी चैनल पर तो आज हम बात करेंगे कि पाइल्स की प्रॉबलम में हमें क्या खाना चाहिए। पाइल्स यानी की बवासीर एक कॉमन डाइजेस्टिफ प्रॉबलम है जिसमें रेक्टम और अनस के आसपास की वेंस में सूजन होती है। ये सूजन कबज अधिक दबाव या ऐसे कार्णों से हो सकती है जो आपके पाचन तंत्र को प्रभावित करते हैं। पाइल्स से जुझ रहे व्यप्ति को अपने भोजन में कुछ खास परिवर्तन करके इस समस्या को प्रबंध करने में मदद मिलती है। तू चलिए पाइल्स मैं हमें क्या खाना चाहिए इस प्रशन का समाधान स्टेप बाइ स्टेप समझे। स्टेप नमबर वान, हाइ फाइबर डायेट सबसे पहला कदम ये है कि आपको अपने भोजन में फाइबर युकता आहार शामिल करना चाहिए। फाइबर पाइल्स के रोगियों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है क्योंकि ये कब्स को रोखता है। फाइबर विच कब्स का एक कारण हो सकता है जो पाइल्स को बढ़ा सकता है। दिन भर में कम से कम 8-10 ग्लास पानी पिए। स्टेप नमबर 3 एंटियोक्सिदेंट रिच फूड्स आपको एंटियोक्सिदेंट रिच फूड आइटम्स को भी अपने भोजन में शामिल करना चाहिए क्योंकि ये सूजन को कम कर सकते हैं। एंटियोक्सिदेंट रिच फूड्स में सिट्रस फूड्स जैसे की ओरेंज, लेमन, बेरीज और ग्रीन लीफी वेजटिबल्स शामिल करें। स्टेप नमबर फोर, आलो वेरजूस पाइल्स के रोगियों के लिए फेड मैंड हो सकता है। ये सूजन कम करने में मदग करता है। ध्यान रहे कि आलो वेरजूस को अधिक मातरा में नहीं लेना चाहिए क्योंकि इसका अधिक सेवन पेट मी इरिटेशन कर सकता है। स्टेप नमबर फाइब, अवोइड स्पाइसी फूड तीखा और मसालेदार खाना अवोइड करें क्योंकि ये पाइल्स के लक्षनों को बढ़ा सकता है। स्टेप नमबर सिक्स, प्रोबायोटिक फूड आइटम्स जैसे की योगर्ट और लस्सी अपने भोजन में शामिल करें। ये आपके पेट के स्वास्थय को सुधार सकते हैं। स्टेप नमबर सेवन, अवोइड ब्रोसेस्ट फूड प्रसंस्कृत भोजन जैसे की फास्ट फूड और पाकेज़ स्नाक्स से दूर रहे, क्योंकि ये आपके पाचन तंत्र को खराब कर सकते हैं। स्टेप नमबर एट, स्मॉल, फ्रिक्वेंट मील्स छोटे भोजन की आदत बनाए और अधिक भोजन के बजाए छोटे छोटे भोजन करें। ये आपके पाचन तंत्र को सुधार सकता है। स्टेप नमबर नाइन, कॉंसर्ट अगर आप पाइल्स के लक्षनों से जुंज रहे हैं, तो कृप्या ध्यान दे की डॉक्टर से संपर्ख करें। डॉक्टर आपको सही दवाई और उप्चार के बैर मी सलाह दे सकते हैं। स्टेप नमबर टेंग, एक्सरसाइज ब्यायाम और योगा के द्वारा अपने पेट के स्वास्थ्य को सुधारने की कोशिश करें। इसे पाचन तंत्र को सुधारने में मदद मिलती है। ये थे कुछ कदम जो आपको पाइल्स के समस्या से निजात पाने में मददगार हो सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे की हर व्यक्ति का शरीर अलग होता है। इसलिए एक डॉक्टर से सलाह लेना सबसे महत्वपूर्ण है। उनका सलाह लेने के बाद ही आप किसी भी भोजन या उप्चार को अपनाए। तो कैसा लगा आपको ये वीडियो कॉमेंट करे जरूर बताए। और हाँ एक बात और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज हाई सब्सक्राइब करें और स्वास्ट जीवन के रहास्यों को खोले। हमारे नए वीडियो और टिप्स से जुड़ने के लिए बैल आइकन को भी जरूर दबाए ताकि आप हमारे हर अपडेट को मिस ना करें।